दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में छह महीने से अधिक की सजा पाने वाले अब नहीं लड़ पाएंगे पंचायत चुनाव। झारखंड में छह महीने से अधिक की सजा पाने वाले उम्मीदवार अब पंचायत चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। इसको लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक अभ्यर्थी को अपने बारे में संपूर्ण जानकारी शपथ पत्र के माध्यम से देना होगा। यदि आपराधिक मुकदमा चल रहा है अथवा दोषी ठहराए गए हैं, उसकी भी जानकारी शपथ पत्र में जिक्र करनी होगी। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड में बालू ढोने वाले ट्रैक्टर मालिकों को अब नहीं पकड़ेगी पुलिस। ट्रैक्टर से बालू के उठाव पर पुलिस की कार्रवाई को लेकर सदन में सरकार को निर्देश जारी करना पड़ा। सरकार ने ट्रैक्टर से बालू की बिक्री पर पुलिस और थानों के द्वारा जांच पर रोक लगाने का लिखित आदेश जारी करने का आश्वासन दिया है। साथ ही कहा है कि पुलिस के द्वारा ट्रैक्टर की जांच करने पर सरकार कार्रवाई भी करेगी। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र में पाँच सौ छियासी बालू घाटों से बालू के अवैध उठाव का मुद्दा छाया रहा है। इस मुद्दे पर विपक्ष और सत्ता पक्ष के सदस्यों ने सरकार को कटघरे में खड़ा किया। घोड़े पर सवार होकर सदन पहुंची विधायक अंबा प्रसाद। झारखंड विधानसभा बजट सत्र के दौरान मंगलवार को सदन की कार्यवाही शुरू हुई। इससे पहले झारखंड के बड़का गांव से कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद घोड़े पर सवार होकर सदन पहुंची। अंबा इससे पहले भी घोड़े की सवारी कर चुकी हैं। वह जब विधायक निर्वाचित होकर सदन पहुंची तो घोड़े पर ही सवार होकर गई थी। अंबा प्रसाद मौजूदा झारखंड विधानसभा की सबसे युवा विधायक हैं। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड के स्कूलों में लगेगी अब एक्स्ट्रा क्लास। झारखंड के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले पहली से बारहवीं तक के सभी बच्चों के लिए अप्रैल से जून तक विशेष कक्षाएं चलेंगी। राज्य सरकार ने इसे निदानात्मक शिक्षा का नाम दिया है। इससे पहले वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट में 40 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने निदानात्मक शिक्षा को लेकर तैयारी पूरी कर ली है। विभाग इसे लेकर दिशा निर्देश जारी करेगा। शिक्षा विभाग ने वर्ष 2021-22 के लिए शैक्षणिक सत्र को तीन माह के लिए बढ़ा दिया है। इस वर्ष शैक्षणिक सत्र 31 मार्च की जगह 30 जून को समाप्त होगा। इसी तीन महीने में बच्चों के लिए विशेष कक्षाएं चलाई जाएंगी। बच्चों के विशेष कक्षा संचालन को लेकर अलग से पाठ्य सामग्री भी तैयार की जा रही है। इसके लिए स्कूलों को अलग से किताब उपलब्ध कराई जाएगी।
विदेश जाने वाले यात्रियों के लिए बड़ी राहत, 27 मार्च से फिर शुरू होंगी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें। सरकार ने लगभग दो साल बाद देश में 27 मार्च से अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक उड़ानों को कोविड दिशा निर्देशों के अनुपालन के साथ पुनः शुरू करने का फैसला किया है। नागर विमान महानिदेशालय यानी डीजीसीए ने कोविड महामारी के मद्देनजर 23 मार्च 2020 से अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक उड़ानों को स्थगित किया था। डीजीसीए ने 28 फरवरी को जारी परिपत्र में अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक उड़ानों पर रोक अगले आदेश तक बढ़ाया था। नगर विमानन मंत्रालय ने मंगलवार को कहा कि विश्व भर में कोविड टीकाकरण के कवरेज में वृद्धि और सभी पक्षकारों से विचार विमर्श के उपरांत भारत सरकार ने नियमित वाणिज्यिक अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को 26 मार्च को मध्य रात्रि के बाद नहीं बढ़ाने का निर्णय लिया है और इस प्रकार से 27 मार्च 2022 से ये उड़ानें बहाल हो जाएंगी। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड के 16 जिले हुए कोरोना से फ्री। झारखंड के 16 जिले कोरोना मुक्त हो गए हैं। मंगलवार सुबह बताया गया है कि इन 24 घंटों में कोरोना से इकसठ लोग रिकवर हुए हैं। इसके विपरीत झारखंड के आठ जिले में कोरोना के 27 नए मरीज मिले हैं। झारखंड में कोरोना के एक्टिव एक सौ निन्यानवे मामलों में सबसे अधिक अड़सठ लातेहार में है। सबसे अधिक रांची जिले में सत्रह नए मामले मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार रांची से सत्रह, बोकारो से एक, देवघर से दो, धनबाद से दो, पूर्वी सिंहभूम से एक, गिरिडीह से एक, गोड्डा से एक और लोहरदगा से दो मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल कोरोना मरीजों की संख्या अब चार लाख चौंतीस हजार पाँच सौ उन्नासी हो गई है। इस बीच कोरोना की जांच जारी है। झारखंड में कुल दो करोड़ ग्यारह लाख छियासी हजार छह सौ छिहत्तर सैंपल की जांच की गई है। इनमें एक सौ निन्यानवे एक्टिव मामले हैं। झारखंड विधानसभा में एक बार पुनः उठा अवैध उत्खनन का मामला। झारखंड विधानसभा बजट सत्र में राजमहल विधायक अनंत ओझा ने कार्यस्थगन की सूचना के माध्यम से झारखंड में हो रहे प्राकृतिक संसाधनों के दोहन का मुद्दा उठाया। उसे विधानसभा अध्यक्ष ने सदन को पढ़कर सुनाया। उन्होंने कहा कि झारखंड में खनिज संपदा का दोहन बदस्तूर जारी है। वर्तमान महागठबंधन गठबंधन वाली राज्य सरकार जल, जंगल और जमीन की नारा देती है, लेकिन झारखंड में तेजी से प्राकृतिक संसाधनों को दोहन हो रहा है। बालू, कोयला व खनिज का अवैध रूप से उत्खनन हो रहा है। इससे होने वाले प्रदूषण से नागरिक जीवन संकट में है। पिछले दिनों उच्च न्यायालय भी इस संबंध में चिंता जता चुका है। बीस रुपए तक बढ़ सकते हैं देश में पेट्रोल डीजल के दाम। पेट्रोल और डीजल की कीमतें भारत में बीस रुपए प्रति लीटर तक बढ़ सकती है, क्योंकि रूस यूक्रेन के बीच गहराते तनाव से global crude oil prices record high के लगभग हैं। यह बात एचडीएफसी बैंक की एक रिसर्च रिपोर्ट में कही गई है।
हालांकि ऑयल मार्केटिंग कंपनियां शायद ही कीमत बढ़ोतरी का पूरा बोझ ग्राहकों पर डालें। बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार एक्साइज ड्यूटी में कटौती कर सकती है। इस बीच petroleum and natural gas minister Hardeep Singh Puri ने मंगलवार को कहा कि ऑयल कंपनियां फ्यूल प्राइसेज तय करेंगी। उन्होंने कहा कि देश में क्रूड ऑयल की कोई कमी नहीं होगी। पुरी ने कहा कि सरकार नागरिकों के सर्वोच्च हित में फैसला लेगी। इंटरकॉन्टिनेंटल एक्सचेंज यानी आईसीई में सोमवार को ब्रेंट फ्यूचर का मई वायदा एक सौ उनचालीस दशमलव एक तीन डॉलर के स्तर को छूने के बाद एक सौ तेईस दशमलव दो एक डॉलर प्रति, जी हां, प्रति बैरल पर बंद हुआ, जो कि साल 2008 के बाद इसका उच्चतम स्तर है। क्रूड ऑयल की कीमतों में यह तेजी इसलिए आई है क्योंकि इस बात का डर लगातार बढ़ रहा है कि अमेरिका और यूरोपियन यूनियन रूस से आयात किए जाने वाले ऑयल पर पूरी तरह पाबंदी लगा सकते हैं। दूर हुई लालू यादव की जमानत याचिका की त्रुटियां। चारा घोटाले में अपराधी पाए गए बिहार के पूर्व सीएम एवं आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav की ओर से झारखंड हाईकोर्ट में दाखिल क्रिमिनल अपील सह जमानत याचिका की गलतियों को उनके वकील द्वारा दूर कर ली गई है। अब इस घटना की अगली सुनवाई 11 मार्च को होगी। बीती सुनवाई के चलते उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपरेश कुमार सिंह की कोर्ट ने याचिकाकर्ता को याचिका की गलतियों को दूर करने के लिए 7 मार्च तक का समय दिया था। प्रार्थी की ओर से अदालत के आदेश के आलोक में गलतियों को दूर कर लिया गया है। बता दें कि चारा घोटाला मामले में सीबीआई कोर्ट के ताजा फैसले के खिलाफ बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री lalu prasad yadav ने 24 फरवरी को झारखंड उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाया था। वहीं उनके अधिवक्ता ने जमानत याचिका दायर कर दी थी। वहीं चारा घोटाले के पांचवें मामले में 21 फरवरी को सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने यादव को 5 वर्ष कैद की सजा सुनाई थी और उन पर 60 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया था। बड़ी खबर है, नहीं टलेगी झारखंड जेपीएससी मेंस एग्जाम। बड़ी खबर है, 11 मार्च से होने वाली मेंस एग्जाम पर रोक लगाने से हाईकोर्ट ने इनकार कर दिया है। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने 7वीं से 10वीं संयुक्त सिविल सेवा पीटी के ओएमआर शीट पर इन्विजिलेटर का हस्ताक्षर नहीं होने को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए 11 मार्च से होने वाली मेंस एग्जाम्स पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। अदालत ने जेपीएससी को जवाब दायर करने का निर्देश दिया। अगली सुनवाई के लिए 28 मार्च की तिथि निर्धारित की। इससे पूर्व जेपीएससी की ओर से अधिवक्ता संजय पिपरावाल व अधिवक्ता प्रिंस कुमार ने पक्ष रखते हुए बताया कि मेंस एग्जाम पर रोक लगाना उचित नहीं होगा। ओएमआर शीट का कार्बन कॉपी पहली बार अभ्यर्थियों को दिया गया है। ओरिजिनल ओएमआर शीट पर उसका नंबर व बार कोड प्रिंट है। साथ में अटेंडेंस वेरिफिकेशन शीट है, जिस पर प्रश्न पत्र की booklet series number, OMR sheet number, अभ्यर्थी का हस्ताक्षर, उसका मिलान कर वीक्षक का हस्ताक्षर और केंद्राधीक्षक का हस्ताक्षर लेने का प्रावधान है।
बड़ी खबर है, झारखंड के जेलों में लगेंगे जैमर। झारखंड में रंगदारी पर रोक लगाने के लिए खास पहल की जा रही है। जेल परिसर से अब कोई भी मोबाइल कॉल या इंटरनेट कॉल नहीं आएगा, क्योंकि जल्द ही झारखंड के जेल फोर जी जैमर से लैंस लैस होंगे। झारखंड के रामगढ़ जिले में जैमर का सफल डेमो भी हो चुका है, जिसमें जेल के अंदर जैमर की क्वालिटी भी टेस्ट हो चुकी है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा सर्टिफाइड बी ई डबल एल और ई सी I L के जैमर की टेस्टिंग हुई है, जहां बेल की तरफ से रेट का कोटेशन भी जारी जा, किया जा चुका है। वहीं ई सी I L के कोटेशन का इंतजार जेल प्रशासन को है, जिसके आने के साथ ही इस प्रस्ताव को कैबिनेट के पास भेजा जाएगा। खबरों को माने तो शुरुआती चरण में इसे रांची स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार होटवार में इंस्टॉल किया जाएगा, जिसके बाद दो महीने के सफल संचालन के बाद ही झारखंड के दूसरे जिलों में जैमर लगाए जाएंगे। बड़ी खबर है, एक अप्रैल से सरकारी कर्मचारियों को मिलेगी तीन सौ छुट्टियां। मोदी सरकार इसी साल से श्रम कानून सुधार लागू करना चाहती है। श्रम सुधारों को लागू करने में हो रही देरी के कारण केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय 2022 में चार श्रम संहिताओं को लागू करने पर विचार कर रहा है। ऐसा होने पर सरकारी कर्मचारियों 300 अर्जित छुट्टी मिलने की खुशखबरी मिल सकती है। मोदी सरकार लेबर कोड के नियमों को लागू किया जाता है तो कर्मचारियों को अर्जित अवकाश छुट्टियां 240 से बढ़कर 300 हो सकती हैं। ऐसा होने पर सरकारी कर्मचारियों 300 अर्जित छुट्टी मिलने की खुशखबरी मिल सकती है। लेबर कोड के नियमों में बदलाव को लेकर श्रम मंत्रालय, लेबर यूनियन और उद्योग जगत के प्रतिनिधियों के बीच काम के घंटे, सालाना छुट्टियों, pension, PF, take home, salary, retirement आदि को लेकर चर्चा हुई थी, जिसमें कर्मचारियों की अर्जित छुट्टियां 240 से बढ़ाकर 300 किए जाने की मांग की गई थी। बड़ी खबर है, ओमिक्रॉन का चौथा वेरिएंट आया सामने। ताज़ा मामला कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के नए वेरिएंट के सामने आने का है। इसे बी ए थ्री, जी हाँ, बी ए पॉइंट थ्री कहा गया है। यह ओमिक्रॉन का चौथा वेरिएंट है। ओमिक्रॉन को खुद बी ए पॉइंट वन नाम दिया गया है, जबकि इसकी लाइन के अगले दो variant B A point one point one और बी ए पॉइंट टू रहे हैं। बता दें कि दो महीने पहले भारत में कोरोना की तीसरी लहर ओमिक्रॉन के कारण से ही आई थी। यह कोरोना के अब तक के सब सामने आए सभी स्वरूपों में सबसे तेजी से फैलने वाला वेरिएंट रहा था।